अचानक इस्लामिक देश ब्रुनेई क्यों पहुंचे पीएम मोदी? कौन है ब्रुनेई का सुल्तान जिनसे पीएम मोदी ने की मुलाकात? जहां सब कर रहे दुआ, वहां पीएम मोदी ने क्यों जोड़े हाथ? भारत से करीब 7000 किलोमीटर दूर एक इस्लामिक देश ब्रुनेई, जिसका पीएम मोदी ने दौरा किया और यहां की ऐतिहासिक उमर अली सैफुद्दीन मस्जिद पहुंचे। यहां से आई तस्वीरें मीडिया से लेकर सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं। पीएम मोदी ने वहां पहुंचकर जो किया उसकी चर्चा सबसे ज्यादा हो रही है। वहां की इस ऐतिहासिक मस्जिद में पीएम मोदी ने टोपी नहीं पहनी, दुआ की जगह वहां पर पीएम मोदी ने नमस्ते की। ये वो तस्वीरें हैं जिसकी तारीफ करते हुए लोग नहीं थक रहे हैं। और इतना ही नहीं, Congress नेता Rahul Gandhi से इन तस्वीरों को कंपेयर भी कर रहे हैं, क्योंकि हम लगातार ये देखते हैं कि Rahul Gandhi जब किसी मस्जिद में पहुंचते हैं तो वो टोपी पहन लेते हैं। वो अपना धार्मिक परिवर्तन भी दरअसल धार्मिक स्थल की तरह करते हैं और यही वजह है कि लोग अब प्रधानमंत्री की तारीफ करते हुए नहीं थक रहे हैं कि वो मस्जिद पहुंचे, वहां पर हर कोई टोपी पहने हुआ था, लेकिन पीएम मोदी ने टोपी नहीं पहनी। हर कोई दुआ कर रहा था, लेकिन पीएम मोदी ने दुआ की जगह हाथ जोड़े और इन्हीं तस्वीरों की तारीफ अब हो रही है। इस शानदार और भव्य तरीके से ब्रुनेई में पीएम मोदी का जो स्वागत हुआ है उसकी तस्वीरें भी खूब वायरल हो रही हैं। चूंकि ब्रुनेई एक मुस्लिम देश है, एक इस्लामिक कंट्री है और वहां पर पीएम मोदी जैसे ही पहुंचे, वहां के जो नेता थे उन्होंने शानदार तरीके से प्रधानमंत्री का स्वागत किया, बल्कि जो भारतीय समुदाय के लोग वहां पर रह रहे थे वो भी प्रधानमंत्री का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। तस्वीरें आपके सामने हैं किस तरीके से पीएम मोदी वहां पर एक बार फिर से बच्चों को दुलारते नजर आए और यही तस्वीरें अब Congress पार्टी को पच नहीं रही है। इन तस्वीरों को देखकर Congress पार्टी तिलमिलाई हुई है और सवाल उठा रही है इन तस्वीरों पर। इन तस्वीरों को देखकर अब Congress पार्टी तिलमिलाई हुई है। Congress पार्टी की प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत की ओर से बाकायदा मस्जिद में पीएम मोदी की तस्वीर को लेकर एक पोस्ट किया गया, जिसमें सुप्रिया श्रीनेत लिखती हैं कि ब्रुनेई में मोदी उमर अली सैफुद्दीन मस्जिद जाएंगे और हिंदुस्तान में उनके विधायक तुम्हारी मस्जिदों में तुम्हें चुन चुन कर मारेंगे, इसके नारे लगाएंगे। यानी यहां पर वो नारायण राणे के बेटे के उस बयान का जिक्र कर रही हैं और कह रही हैं कि पीएम मोदी और BJP ये पाखंड कर रही है। तो इस तरीके से ये सुप्रिया श्रीनेत की बौखलाहट है, ये Congress पार्टी की बौखलाहट है जो इन तस्वीरों पर नजर आई है। लेकिन वहीं पर कुछ लोग जिस तरीके से बौखलाते नजर आ रहे हैं उसमें पत्रकार आरफा खानम शेरवानी भी है। पीएम मोदी जैसे ही ब्रुनेई की इस ऐतिहासिक मस्जिद में पहुंचे, वहां पर उन्हें सम्मानित भी किया गया, लेकिन आरफा खानम शेरवानी ने एक शायरी के जरिए, मोमिन खां मोमिन की यह शायरी है जिसके जरिए पीएम मोदी पर हमला बोला और लिखा कि शब जो मस्जिद में जा फंसे मोमिन, रात काटी खुदा खुदा करके। तो ये आरफा खानम शेरवानी लिखती हैं, लेकिन वहीं पर पलटवार करते हुए मिस्टर सिन्हा भी जवाब देते हैं कि ना टोपी पहना ना सजदा करा, 2002 वाला संगी मस्जिद में मेहमान बन खूब घूम फिरा। ये मिस्टर सिन्हा की ओर से किया गया पलटवार है आरफा खानम शेरवानी पर। तो इस तरीके से ये जो तस्वीरें हैं ब्रुनेई में, जिस तरीके से प्रधानमंत्री का ये दौरा और एक इस्लामिक कंट्री जो डील दोनों देशों के जो नेता थे उनके बीच हुई है, ये द्विपक्षीय दौरा करने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री हैं Narendra Modi, जिन्होंने ब्रुनेई का दौरा किया है। और जाहिर तौर पर इस पूरे दौरे को लेकर चर्चा खूब हो रही है, क्योंकि जो ब्रुनेई के राजा हैं हसन बोलकिया, उन्होंने प्रधानमंत्री को इनवाइट किया था और उसके बाद ही प्रधानमंत्री वहां पर पहुंचे। और बता दें कि भारत का कोई प्रधानमंत्री ब्रुनेई के दौरे पर अब तक नहीं गया था और प्रधानमंत्री Narendra Modi पहले भारत के ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो कि ब्रुनेई के द्विपक्षीय दौरे पर पहुंचे हैं। वहां पर ये शानदार स्वागत प्रधानमंत्री Narendra Modi का किया गया। वहां पहुंचने पर उनका स्वागत जो है वहां के जो धार्मिक मामलों के मंत्री हैं पेहिन दातो उस्ताज हाजी, उनकी तरफ से किया गया और उनके साथ ही स्वास्थ्य मंत्री वहां के थे हाजी मोहम्मद इमाम, उन्होंने पीएम मोदी का स्वागत किया। भारतीय समुदाय के लोग वहां पर थे, उन्होंने पीएम मोदी का शानदार स्वागत किया। और इतना ही नहीं, बता दें कि ब्रुनेई में जिस तरीके से ये ऐतिहासिक मस्जिद है, इसका अपना एक अलग इतिहास है। वो इतिहास भी तमाम जो इमाम वहां पर थे, तमाम जो नेता वहां पर थे, मंत्री वहां पर थे ब्रुनेई सरकार के, उनके साथ बैठकर उस इतिहास को भी पीएम मोदी ने देखा, समझा कि आखिर इसके मायने क्या हैं। और यही वजह है कि मस्जिद से आई पीएम मोदी की ये तस्वीरें जो खुद उन्होंने अपने एक्स हैंडल पर शेयर भी की है और बताया है कि वो वो इस ऐतिहासिक उमर अली सैफुद्दीन मस्जिद पहुंचे थे और वहां पर जाहिर तौर पर उन्होंने टोपी नहीं पहनी, ये इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं। लेकिन इस मस्जिद की अगर बात की जाए तो बता दें कि उन्नीस सौ अट्ठावन में ये जो मस्जिद है इसका निर्माण किया गया था। एक धार्मिक स्थल ये सिर्फ नहीं है बल्कि एक सांस्कृतिक धरोहर भी है। ये मस्जिद ब्रुनेई के 28वें सुल्तान के नाम पर है और इसकी जो स्ट्रक्चर है वो मुगल से प्रेरित है। मस्जिद की जो इमारत है उसमें संघाई ग्रेनाइट और इटालियन संगमरमर का इस्तेमाल किया गया है। मस्जिद को आकर्षक बनाने के लिए ग्लास डिटेलिंग की गई है। विजिटर्स को आकर्षित करने के लिए तमाम चीज़ें उस मस्जिद में मौजूद हैं और इसका बावन मीटर ऊंचा मीनार है।
ये तमाम चीजें जो हैं वो कहीं ना कहीं वहां की एक इस्लामिक विरासत को दिखाता है। और अपने इस दौरे के दौरान पीएम मोदी ने भी वहां पर तमाम जो कहीं ना कहीं मस्जिद की चीजें हैं उनको देखा, भारतीय लोगों से बातचीत की, वहां के जो राजा थे उनसे दरअसल उनकी मीटिंग हुई है, मुलाकात हुई है। पीएम मोदी ने कई महत्वपूर्ण बातें वहां पर की हैं। भारत और ब्रुनेई के बीच कल्चरल एक्सचेंज पर यहां पर जोर दिया गया है। यानी ये जो दौरा है ब्रुनेई का, ये ऐतिहासिक है और ऐतिहासिक चीजें ही इस दौरे के दौरान देखने को मिली। लेकिन वहीं पर Congress पार्टी को जबरदस्त मिर्ची पीएम मोदी के इस इस्लामिक कंट्री के दौरे से लगी है, क्योंकि इसके मायने कहीं हैं। ब्रुनेई और कहीं ना कहीं भारत के बीच की जो यह साझेदारी है, जो यह समझौता है, ये कई मायनों में अहम है, क्योंकि पीएम मोदी का जो ये दौरा है, अगर विदेश नीति की बात की जाए तो उसमें लुक ईस्ट और एक्ट ईस्ट ये अहम रणनीति जो है वो कहीं ना कहीं है। और इसके तहत पीएम मोदी का ब्रुनेई और सिंगापुर का भी दौरा ब्रुनेई के बाद पीएम मोदी कर रहे हैं, सिंगापुर भी पहुंच चुके हैं, क्योंकि दोनों ही देश हिंद प्रशांत महासागर में भारत की मौजूदगी को मजबूत करने के लिहाज से महत्वपूर्ण है। तो ऐसे में ये कहीं ना कहीं एक नए युग की शुरुआत की उम्मीद पीएम मोदी ने भारत और ब्रुनेई के संबंधों में जताई है। और इस तरीके से ब्रुनेई के सुल्तान और शाही परिवार के साथ जो बैठक हुई है वो कहीं ना कहीं एक्साइटेड करती है, ये पीएम मोदी ने लिखा है। और दोनों देशों के राजनीतिक संबंध 40 साल पुराने हैं और अब इसका एक नया अध्याय जो है वो पीएम मोदी ने इसकी शुरुआत की है। फिलहाल आपकी इस पूरी खबर को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।